आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारी methi masala puri की रेसिपी। दोस्तों, आपको इस एक ही रेसिपी में methi ke parathe, मेथी की कचौड़ी और मेथी की मसाला पूड़ी तीनों का टेस्ट मिलेगा। और अगर आप कहीं बाहर सफ़र में जा रहे हैं तो आप इन पूड़ियों को बनाकर सफ़र में ले जा सकते हैं। ये पूड़ियाँ दो से तीन दिन तक ख़राब नहीं होंगी। तो दोस्तों, आप इन पूड़ियों को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पूड़ियाँ बहुत पसंद आएंगी। हेलो एवरीवन, मैं हूं नीलम और neelam's kitchen food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए मसालेदार मेथी की पूड़ियाँ बनाना स्टार्ट करते हैं। मेथी की खस्ता मसालेदार पूड़ियाँ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम हरी वाली मेथी ली है और मेथी को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसके जो बड़े-बड़े डंठल थे उनको हटा दिया है। डंठल हटाने के बाद दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हमें करना क्या है, मेथी को एकदम फाइन चॉप कर लेना है। तो ये देखिए, मेथी को इस तरह से बारीक काट लेना है। अगर मेथी में डंठल रहेंगे तो पूड़ियाँ अच्छे से फूलेंगी नहीं, तो आपको मेथी को इसी तरह से बारीक काटना है। अब हम इसमें एक कटोरी भर के बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। साथ ही हम इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद इसे बढ़िया से मिक्स कर लेना है। मेथी में नमक डालने से क्या होगा कि मेथी अपना पूरा पानी छोड़ देगी और जब हम आटा लगाएंगे तो पानी का कम इस्तेमाल करना पड़ेगा और आटा भी एकदम सख्त रहेगा, क्योंकि मेथी अपना पानी बाद में नहीं छोड़ेगी। तो अभी हम इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब मैंने यहाँ पर मिक्सी का जार लिया है, इसमें हम पाँच छः लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। साथ ही दो इंच अदरक को टुकड़ों में काट कर डालेंगे। चार हरी मिर्च डालेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। अब मैं ले रही हूँ एक छोटा चम्मच साबुत धनिया, एक छोटा चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच जीरा। इसमें सौंफ ज़रूर डालिएगा, पूड़ियों में सौंफ से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। दस बारह काली मिर्च डाल देना है और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, इस तरह से इसका फाइन पेस्ट बना लेना है। अभी इसे साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मेथी को रखे हुए दस मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं मेथी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है और मेथी ने पानी भी छोड़ दिया है। ये देखिए, अब हमें आटा गूंथने में बहुत कम पानी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा ले रही हूँ। साथ ही हम इसमें दो छोटा चम्मच बेसन डालेंगे, इससे पूड़ियाँ बहुत टेस्टी बनेंगी। अब मैं ले रही हूँ दो छोटा चम्मच बारीक वाली सूजी, इससे पूड़ियाँ बहुत क्रिस्पी बनेंगी। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप सूजी को मिक्सी के जार में डालकर हल्का सा ग्राइंड कर लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से क्रश करके डालेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। अब हम इसमें ये मसाला डाल देंगे जो हमने अभी पीस कर रखा है। हमने इसमें जो ये मसाला डाला है, इससे हमारी पूड़ियाँ बहुत ही टेस्टी और चटपटी बनेंगी। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे मोयन के लिए और तेल डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो मैं इसे हाथ से मिक्स करती हूँ। ये पूड़ियाँ हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं होती हैं और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती हैं। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये अभी अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। जार में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो उसी में मैंने पानी डाल दिया है। मैंने इसमें आधा कप से भी कम पानी डाला है। हमें एकदम सख्त डो लगाना है। डो जितना सख्त रहेगा पूड़ियाँ उतनी ही क्रिस्पी बनेंगी। तो ये देखिए, हमने एकदम सख्त डो लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे कॉटन के कपड़े से कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि ये डो अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पर डो को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरह से रोल करते हुए पेड़ा जैसा बना लेंगे। जैसे हम पूड़ी के लिए लोई बनाते हैं, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई बनाना है और चकले पर थोड़ा सा तेल लगा लेना है। इसके बाद इसकी हल्की सी मोटी पूड़ी बना लेना है। इसे हमें नॉर्मल पूड़ी से हल्का सा मोटा बेलना है। ये देखिए, हमें इसे इतना मोटा रखना है। पूड़ी हल्की सी मोटी होगी तो ये बढ़िया से फूल जाएगी और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। और इसी तरीके से सारे डो की पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेना है। पूड़ी का साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कैसा भी रख सकते हैं। अभी मैंने कुछ पूड़ियाँ बना ली हैं और पूड़ियाँ हम बनाते जाएँगे और साथ ही तलते जाएँगे, तो इन्हें हम तल लेते हैं। पूड़ियों को तलने के लिए मैंने तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा डो तेल में डालकर चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि तेल मीडियम गर्म है। आप देख सकते हैं ये पूड़ी एकदम से ऊपर नहीं आ रही है, धीमे धीमे करके ऊपर आ रही है, यानी कि हमारा तेल बढ़िया से मीडियम गरम हो गया है। और पूड़ियों को तलने के लिए तेल मीडियम गरम चाहिए, तो मैंने पूड़ी को गरम तेल में डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, पूड़ी को पलटे से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करेंगे ताकि पूड़ी अच्छे से फूल जाए। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि पूड़ी बढ़िया से फूल जाएगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि पूड़ी धीमे धीमे फूल रही है। तो ये देखिए, पूड़ी बढ़िया से फूल गई है। और यहाँ पर आपको गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम रखना है। पूड़ी को मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि पूड़ी अंदर तक अच्छे से सिक जाए। और पूड़ी को मीडियम फ्लेम पर तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसमें दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि पूड़ी में दोनों साइड से बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी दिख रही है। अब हम इसे तेल से निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारी पूड़ियों को फ्राई कर लेते हैं। आप इन पूड़ियों को बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो सफ़र में भी इन पूड़ियों को ले जा सकते हैं। breakfast में या फिर चाय के साथ खा सकते हैं।
ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती हैं। बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी करारा पूड़ी बनकर तैयार हुई हैं। इनका कलर देखकर ही लग रहा है कि ये पूड़ियाँ बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी हैं। इन पूड़ियों को आप सब्जी के साथ, रायते के साथ या फिर हरी चटनी के साथ खाइए, आपको भी ये पूड़ियाँ बहुत टेस्टी लगेंगी। मैं इनके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ, जिससे कि ये पूड़ियाँ देखने में बहुत बढ़िया लगेंगी। ये देखिए, ये पूड़ी कितनी क्रिस्पी बनी है, आपने आवाज़ सुनी। मेरे पास ना बूंदी का रायता है तो मैं इसे बूंदी के रायते के साथ और अमरूद की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो दोस्तों, इस तरह से आप मेथी की मसालेदार पूड़ियों को ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये पूड़ियाँ कैसी लगी। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.